हेलो फ्रेंड्स कैसे हो आप सब तो देखिए गेट के अंदर एक कोश्चन पूछा गया था कोडिनेशन कमेस्ट्री से तो उस कोश्चन के बारे में डिस्कस करेंगे एक कोश्चन क्या था निकल D8 का कॉंप्लेक्स दिया गया था आपको जैसा स्क्रीन के उपर दिखाई दे रहा है तो कोश्चन के अंदर हमें दो ट्रांजिशन देखे और एक उसके बीच की ट्रांजिशन पूछे गई थी जो की क्या थी स्पिन फॉर्बाइट एंड ट्रांजिशन थी तो उस कोश्चन के बारे में देखते हैं उसका राइट आंसर क्या होगा तो स्टार्ट करते यह question में क्या केता है इंदा electronic absorption spectrum of aqua solution nickel NS362 positive यह weak band is observed between band due to transition दो transition हमें question के अंदर दी गई है 3A2G से 3T2G और 3A2G से 3T1GF और इन दोनों के बीच में एक band मिलता है weak band उसके लिए हमें transition का पता करना था कि इन दोनों के बीच में एक band मिलेगा जो की weak band होगा और वो कौन सा होगा उसके लिए जो responsible transition होगी weak band के लिए वो पता करनी थी option में हमें दिया गया था 3T2G सारे option में देखिए spin forbidden transition हमें दी गई थी question के अंदर जो option दिये हो है उनमें देखिए A2G की जो spin multiplicity है वो है 3 बाकी सारे में सब में क्या है जहां transition हो रही है वो वन एजी वन एटूजी वन टी टूजी वन टी वन टीवन जी अब नीच्चे देखिए आपको एक note डालके लिखा हुआ है यह देखिए किसी book में लिखा हुआ है कि D8 system के लिए जो दो spin sometime two spin forbidden transition जो कि मैंने red light से cover कर रखा है उसको आप देखिए कि 2 spin forbidden transitions मिलती है जो कौन सी है 3 A2G F से 1 EZD और दूसरा क्या है 3 A2G F से 1 T2G D तो इसका मतलब यह है कि यह दो transition जो है यह जो spin forbidden transition हमें मिलती है D8 system के अंदर इसका मतलब यह है कि हमें जो 4 option दिए गए है उनमें से option number two जिसमें क्या हो रहा है 3 A2G से 1 A2G तो इसको तो eliminate कर दोगे उसके बाद option number four देखिए 3 A2G से 1 T1G 1 T1G यह वाला भी हम क्या कर देंगे eliminate अब बात आती है option number first and option number third के बीच option number third and first इन दोनों में से कौन सा होगा क्योंकि जो note में लिखा हुआ है कि यह 2 spin forbidden transition जो हमें मिलती है तो इन दोनों में से इन दोनों में से पुच्छा क्या गया था question के अंदर की दो जो मैंने blue वाली जो question के अंदर statement में दिया गया था blue वाली उनके बीच में कौन सी लाई करेगी तो बीच में देखिए आपको दिख रहा होगा कि one easy वाला है वो क्या कर रहा है बीच में लाई कर रहा है तो इसके लिए right answer क्या हो जाएगा फर्स्ट वाला कि आप देख सकते हो वाली वाली उनके बीच में जो यह है रेड वाला वनीजी थ्री ए टूजी से वनीजी वाला यह वाला क्या रहेगा इन दोनों के बीच में लाई करेगा जो अमेरिक को कॉश्चन में दिया गया था तो इसका right answer क्या हो जाएगा ए आप यहां से देख सकते हो यह बिल्कुल ट्रांजिशन बल्यू वाली है वो कॉश्चन के अंदर दी गई थी और उनके बीच में पुचा हो गया था and thank you so much everybody ट्रांजिशन बल्जू प्रांजिशन बल्ड़ विल्कुल